हेलो आपका स्वागत है और इस वीडियो में जो हम कुशन करें है वह है क्लास 9 एक्सजाइस नंबर 13.4 कुशन नंबर 3 कुशन है find the total surface area of a hemisphere of radius 10 cm और पाई आपको यूज करना है 3.14 ठीक है तो कुशन में जो कहा है वो है कि एक हेमिस्फेयर का total surface area पता कीजिए जब कि उसकी रेडियस कितनी है 10 cm गिवन है ठीक है तो आप हेमिस्फेयर तो हेमिस्फेयर कुछ इस तरह से होता है अगे तो यहां से इसकी रेडियस हो गए रेडियस कितनी हो गए आर जो दे रखा है वो है 10 cm और आपको जो पता करना है वो है इसका टी एस एस ए का सर्कुलर जो एरिया है सर्कुलर बेस का वो पूरा मिला करके टी एसे बनता है वो हमें फाइंड करना है अब देखें सॉल्यूशन में हमें क्या दे रखा है इन हैमिस्फेयर रेडियस रेडियस जो है वो 10 cm दे रहे है और फाइंड करना हमको टी ए से है तो टोटल सर्फेस एरिया औफ हैमिस्फेयर that is what 3 pi r square ठीक है 3 into pi pi के value आपको specially दी है 3.14 रखिये और r radius is 10 into 10 उसका square और यह है cm में स्क्वेयर ठीक है अब सॉल्व कर दीजिए तो यह गया 3 into 3.14 into 10 का square यह लिए 10 into 10 cm स्क्वेयर ठीक है और आगे सॉल्व करें तो इन दोनों को multiply कर लिए 3 4 जा 12 3 बन जा 3 और ए 4 3 जा 9 और पॉइंट है यहां पर तो एक और दो के बाद पॉइंट इंटू 10 into 10 यह हो गया 100 cm स्क्वेयर पॉइंट को आप हटा दीजिए तो यह बन जाएगा 942 और नीचे आ जाएगा 100 into और चल रहा है 100 cm स्क्वेयर 100 से 100 कैंसल हो गया तो जो आंसर आया हमारी पास वो है 942 cm स्क्वेयर ठीक है तो यह हमारा को समझ आया होगा थैंक्यू वेरिमिट फॉर वाचिंग